हाई अव्रिवान वेल्कम टु माई चैनल रेसिपी इस एट रांडम कोई भी फेस्टिवल टाइम हो या घर में हो कोई सेलिग्रेशन तो मीठा तो बनता है तो चलिए बनाते हैं बालुशाही की सिंपल रेसिपी इसके लिए मैने ले लिया है ये देल कप मैदा और हमें चाह चाहिए हमें दो कप चीनी एक कप पानी इसी कप से मैंने सारे मेजरमेंट किये हैं केसर के कुछ धागे जिसे गर्म पानी में भिगा कर रखा है इलाइची पाउडर और थोड़ा सा लमिन जूस चलिए सबसे पहले चाशनी बनाते हैं इसके ने मैंने पैन रग दिया है गै मेल्ट होते ही इसमें एड कर दूंगी मैं केसर के स्ट्रांड इससे बहुत ही अच्छा कलर चाशनी को मिलेगा और यही कलर बाद में आपकी बालुशाही के उपर दिखाई पड़ेगा अड कर दिया है मैंने इलाइची पाउडर अब डाल रही हुई है लेमन जूस लेमन बहुत ही इंपोर्टेंट है इससे शुगर क्रिस्टलाइज नहीं होगी कभी-कभी आपने देखा होगा बालुशाही के उपर चीनी वाइट वाइट सी दिखाई पड़ती है तो अगर आप लेमन जूस डाल देंगे तो इससे वो चीज नहीं होगी और बस देखिए चाश सबसे पहले हम मैदा को चान लेंगे साथ में हम डाल लेंगे इसमें बेकिंग पाउडर सॉल्ट इसे चान लीजे अब इसमें आड कर देंगे हम दही और घी अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम हलके हांथों से इसे मिक्स कीजे अब पानी लेकर थोड़ा थोड़ा पानी एड करके इसको आपस में कमबाइन कर लेंगे इसे हमें जैसे आप रोटी के लिए डो बनाते हैं वैसा बिल्कुल नहीं बनाना है बस खाली इसको आपको ऐसा रखना है कि आपस में पूरी मैदा कम्बाइन हो जाए सौफ डो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए वनना आपकी बालु शाही में फ्लेक्स नहीं आएंगे अंदर से और देखिए डो आपस में कम्बाइन हो गया है और इसे हम 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे बस इसे छोड़ दीजे 15 मिनट के लिए और यह देखिए 15 मिनट हो गया है तो चलिए और बस ले लिजे चाकू या कोई पीजा कटर इसे डो को बार बार काट करके आपस में जॉइन करते रहे हैं ऐसा तीन से चार बार या पांच बार आप कर सकते हैं इससे बालु शाही में बहुत अच्छी लेयर साएंगी और मैंने डो को डिवाइट कर लिया है चार पार्ट में अब धीरे-धीरे करके छोटे-छोटे से पीसेस कट कर लीजे जितनी बड़ी आपको बालु शाही चाहिए और बस उसे हलका सा प्रेस करते हुए एक ही डिरेक्शन में हम उसे घुम इसमें हालका सा प्रेस करते हुए बीस से एक छेट कर दीजे और इस तरीके से सारी बालु शाही को रेडी कर लिजे यह देखें में ने वालु शाहिए रेडी कर ली है गैस प्रग णिसमें बढ़ आ गरम होग चोटा सा मैंने पीस एक यहांटे कर देख लिया था जैसे ही वह उपर आजाएगा इसका मतलब ऑपर का टेम्परेचर ठीक है ओयल हमें जादा गरम बिल्कुल नहीं चाहिए ये देखिए ओयल बिल्कुल हलका सा गरम है और ऐसे ही ओयल में हमें डाल देनी है बालु शाही अब इसे हमें बिल्कुल सिम गैस पर कम से कम 10 मिनट के लिए फ्राई करना है उसके बाद आप इसे मीडियम पे ले आएं जब तक ये बालु शाही ऊपर ना आ जाए तब तक आप इसको टर्न नहीं करेंगे उसे टच भी नहीं करेंगे जब ये ऊपर आ जाएगी तो आप धीरे-धीरे करके इसे टर्न कर दीचे और टर्न करते हुए हलकी गुलाबी होने तक फ्राई कर दीचे और ये देखिए हलका सा कर दीचे जाए इसे निकाल लीजे इस समय ये बहुत ही सॉफ्ट है और चाशनी हमारी ठंडी हो चुकी है चाशनी का टेंपरेचर हमें गरम नहीं चाहिए हलकी सी गुनगुनी चाशनी चाहिए ना बिल्कुल ठंडी भी नहीं होनी चाहिए अगर बिल्कुल ठंडी हो इसमें इस तरीके से रख दीचे दो मिनट के लिए इसे एक साइट से छोड़े उसके बाद इस तरीके से धीरे से टर्न कर दीचे एक एक करके सभी बालुशाही को हम टर्न कर देंगे और बस इस तरफ से भी दो मिनट के लिए छोड़ दीजे इसे बालुशाही चाशनी को अपने अंदर अब्जॉब कर लेगी और बस एक तरफ से आप दो मिनट तक ही छोड़ेंगे वरना बालुशाही सौगी हो जाएगी इन छोटी छोटी बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपकी बालुशाही बहुत ही अच्छी बनेगी यह अंदर से जूसी होगी और बाहर से खस्ता और यह देखिए आपकी बालुशाही बनकर बिल्कुल रेडी है बस इसे ठंडा हो जाने दीजिए उसके बाद इसे गार्णिश कीजिए अपने मन पसंद राइफ रूट्स के साथ और ठंडी होने के बाद मैं इसे गार्णिश कर लिया है पिस्ता और बादाम के साथ इसे बना कर आप इंप्रेस कीजिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स को अबस्ट इन पर्गे टो लागे एंड या विडू एंड शुप्राइब टो शुप्राइब टो मैं चैनल रेसिप्स आट रंड बादाब आए